इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं average velocity और average speed के बारे में। वी एवरेज तो average velocity होती क्या है? तो अगर मुझे average velocity को डिफाइन करना हुआ तो मैं ये बोलूँगा कि average velocity is rate of change rate of change of position of position with time. समय के साथ साथ किस रेट से पोजीशन बदल रही है, घट रही है या बढ़ रही है, इसे ही हम बोलते हैं average velocity. अब देखिए, आपने ये पहले पढ़ा होगा कि चेंज ऑफ पोजीशन, आपने पिछले वीडियोस में देखा होगा कि चेंज ऑफ पोजीशन को हम डिस्प्लेसमेंट भी लिखते हैं, डिस्प्लेसमेंट। तो हम कह सकते हैं कि average velocity जो है वह है displacement over time. Per unit time में बॉडी कितना डिस्प्लेस हुई ओरिजिन से, यही बताता है हमें average velocity. तो आइए अब इसी को एग्जाम्पल की मदद से और अच्छे से समझ लेते हैं। तो हमारे पास सवाल है, if Shantanu was able to travel 5 kilometre north in 1 hour in his car, तो शांतनु जो है वो यहाँ से कहीं स्टार्ट करके नॉर्थ की दिशा में 5 किलोमीटर जाता है, 5 किलोमीटर्स, और इसे समय लगता है ये दूरी तय करने में 1 आवर, 1 आवर। ये उसने कार से ट्रेवल की। What was his average velocity? Average velocity हमसे पूछी जा रही है। तो देखिए, एक चीज ध्यान देने वाली बात यह है कि शांतनु ने 5 किलोमीटर ट्रैवल किए और वो भी नॉर्थ डायरेक्शन में, मतलब कि हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ है और साथ के साथ डायरेक्शन भी दिया हुआ है। तो देखिए, ये क्वांटिटी कौन सी क्वांटिटी होगी? ये एक वेक्टर क्वांटिटी होगी और यहाँ पे ये डिस्प्लेसमेंट होगी। तो हमें डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है और हमें समय भी दिया हुआ है कि इस डिस्प्लेसमेंट में शांतनु को समय कितना लगा। वो था 1 घंटे का अंतराल। 1 घंटे के अंतराल के अंदर शांतनु ने ये डिस्प्लेसमेंट कवर की। तो average velocity क्या होगी? तो आइए लिख लेते हैं। Velocity is equal to displacement, displacement by time. और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बताना चाहूंगा, छोटी छोटी चीजें, उसके बाद हम ये सवाल को बनाएंगे। तो पहली चीज ये कि यहाँ पे velocity के ऊपर मैंने एक तीर बना रखा है। तो ये एरो ये बताता है कि ये क्वांटिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है और इसका एक डायरेक्शन भी होगा। देखिए, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट के ऊपर भी हमने वही तीर बना रखा है और डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। दूसरी चीज ये कि डिस्प्लेसमेंट को हमने दिखाने के लिए एस लिखा है। डी लिखना ज्यादा आसान पड़ सकता था क्योंकि डी फॉर डिस्प्लेसमेंट, लेकिन डी जो है ना वो डिफरेंशियल में काम आ रहा है, इसलिए हमें यहाँ पे कुछ और यूज करना पड़ गया और एस खाली था तो इसलिए हमने एस को यूज कर लिया। और अब तीसरी चीज ये कि यहाँ पे जो टाइम टी लिखा हुआ है ये असल में डेल्टा टी है, मतलब समय का अंतराल, समय का इंटरवल, कितने समय के अंतराल में, इंटरवल में ये डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। अगर 12 बजे Motion चालू हुआ और 1 बजे खत्म हुआ तो यहाँ पे हम 12 नहीं डालेंगे, हम डालेंगे 12 से 1 के बीच का अंतराल जो कि था 1 घंटा, वो डालेंगे हम यहाँ पे। तो आइए अब सवाल बनाते हैं।
तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना है हमारे पास? फाइव किलोमीटर और डायरेक्शन में लिखना ज़रूरी है तो नॉर्थ डायरेक्शन में। फिर हमारे पास टाइम क्या दिया हुआ है? डिवाइड बाय टाइम टाइम दिया हुआ है वन आवर वन आवर तो हमारे पास आ जाएगा, इसे मैं अलग से लिख लेता हूँ, five kilometre per hour kilometre per hour ये होगी हमारी Velocity और हमारी जो डायरेक्शन होगी वो हो जाएगी नॉर्थ डायरेक्शन में। ये आ गई हमारी Velocity. लेकिन ये जो Velocity है ये average velocity है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये average velocity क्या होती है, तो देखिए हो सकता है कि इस रास्ते में कहीं पे शांतनु रुका होगा या फिर कभी शांतनु को खाली रास्ता मिल गया होगा तो पूरी हाई speed से, बहुत ही हाई Velocity से भागने लगा होगा। तो ये इसकी जो Velocity है ये बीच रास्ते में एक ही नहीं रही होगी, कहीं कहीं पे बदल रही होगी। लेकिन हमने जो Velocity निकाली है ये ये मान के निकाली है कि अगर वो इस Velocity से, इस average velocity से चला होता एक घंटे के लिए तो उसने ये डिस्प्लेसमेंट कवर कर लिया होता। ये बिल्कुल ही सिमिलर है रन रेट के। जैसे कि मान लीजिए मैच में अगर आप कोई क्रिकेट मैच देख रहे हैं तो वहाँ रन रेट निकलता है ना, प्रति ओवर पाँच का रन रेट आ रहा है। इसका मतलब ये तो नहीं कि हर एक ओवर में पाँच ही रन पड़े होंगे, है ना, किसी ओवर में दस पड़ सकते हैं, किसी ओवर में एक ही पड़ सकता है, ठीक है। तो वही चीज है यहाँ पे average velocity के साथ भी। अब ये सारी कहानी थी वेक्टर की दुनिया में। अब अगर स्केलर की दुनिया में हम इसी चीज को देखें तो हम यहाँ पे लिखेंगे speed, average speed जो कि Velocity का भाई है, स्केलर भाई। Speed is equal to distance by time. अब डिस्टेंस को हमने लिख दिया डी से और टाइम हो गया टी। तो ये जो डिस्टेंस है यहाँ पे ये स्केलर भाई है वेक्टर डिस्प्लेसमेंट का। तो आइए अब इस केस में हम लोग देखते हैं कि क्या है हमारा speed. तो देखिए शांतनु जो है वो एक लाइन पे, सीधी लाइन पे आगे की तरफ जा रहा है। तो इस केस में जो डिस्टेंस है वो डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड के बराबर होगा और ये एक स्पेशल केस है, डिस्टेंस इज पाथ लेंथ. और इस चीज पे हमने पूरी की पूरी एक वीडियो बनाई थी डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट के नाम से, उसे आप देख सकते हैं मोर क्लैरिटी के लिए, अच्छे से समझने के लिए। तो आइए यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो आ गया पाँच किलोमीटर, तो हम यहाँ पे लिखेंगे पाँच किलोमीटर और ये डिस्टेंस ट्रैवल हुआ एक घंटे में, तो यानी कि यहाँ पे आ जाएगा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। और यहाँ पे कोई डायरेक्शन का इस्तेमाल होगा ही नहीं। तो जो speed है, या फिर आप speed को यहाँ पे आर से भी दिखा सकते हैं क्योंकि एस जो है हमने डिस्प्लेसमेंट के लिए इस्तेमाल कर रखा है, यहाँ पे एस को हम हटा देते हैं। तो हमारा आर या फिर रेट ये आ रहा है पाँच किलोमीटर पर आवर और ये जो है बराबर है average velocity के मैग्नीट्यूड के। तो देखिए ये इसलिए हुआ क्योंकि ये एक स्पेशल केस है, यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड के बराबर आया था, बट हमेशा नहीं आएगा। और उस केस में जो हमारी speed है या फिर रेट है वो भी average velocity के मैग्नीट्यूड के बराबर नहीं आएगी।
अब एक आखिरी चीज ये कि जो यूनिट है speed की या फिर Velocity की, वो है किलोमीटर पर आवर। एक और यूनिट है मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो आइए हम किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना सीखते हैं। तो किलोमीटर ऊपर में लिखा हुआ है, इसलिए मैं नीचे में किलोमीटर लिख दूंगा ताकि किलोमीटर से किलोमीटर कट जाए। और क्योंकि मुझे पता है कि एक किलोमीटर में होते हैं एक हज़ार मीटर, तो ऊपर मैं लिख दूंगा एक हज़ार मीटर। अब देखिए, आप बोल रहे होंगे कि आपने speed में कुछ अलग सा नंबर मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या speed बदल नहीं जाएगा? तो मैंने कोई अलग नंबर मल्टीप्लाई तो किया नहीं है, नीचे भी वही चीज़ है, ऊपर भी वही चीज़ है। एक हज़ार मीटर बराबर एक किलोमीटर ही तो होता है, है ना। तो ये नंबर बदलने वाला नहीं है, हमारी speed बदलने वाली नहीं है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ किलोमीटर से किलोमीटर कट गया और हमारे पास आया पाँच हज़ार मीटर पर आवर। अब ये जाहिर सी बात है, एक बार देख लीजिए कि अगर आपने पाँच किलोमीटर कवर किया तो यानी कि अगर आप मीटर में बताना चाहें तो आपको एक बड़ी नंबर बतानी पड़ेगी, पाँच हज़ार मीटर, क्योंकि मीटर एक स्मॉल यूनिट है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आर को आपको सेकंड्स में कन्वर्ट करना हो तो वो भी कर लेते हैं। तो सेम उसी तरीके से आर को हम यहाँ पे ऊपर में लिख लेंगे, क्योंकि हमारी आर यहाँ पे डिनोमिनेटर में है और एक आर में होते हैं छत्तीस सौ सेकेंड, ये तो आपको पता ही होगा। एक आर में होता है सिक्सटी मिनट और एक मिनट में होता है सिक्सटी सेकेंड, तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी हो गया छत्तीस सौ, थर्टी सिक्स हंड्रेड। अब यहाँ पे आर से आर कट गया और हमारे पास बचा five thousand by thirty six hundred metre per second. यह आ गया हमारा पूरा मीटर पर सेकेंड में। अब देखिए, ये भी जाहिर सी बात है, क्योंकि अगर आप कुछ मीटर कवर करते हैं एक घंटे में, एक घंटे में आपने कुछ दूरी कवर की, तो पर सेकेंड जो आप कवर कीजिएगा वो कुछ छोटी दूरी होगी, है ना। तो वही हमारे पास आ रही है। अब अगर आप इसे कैलकुलेट करें कैलकुलेटर से, तो आपके पास आएगा आपकी speed या फिर rate is equal to one point three nine metre per second. अब आखिरी चीज मैं आपको ये बोलूंगा कि आप ये सोच रहे होंगे कि हमने इतना लंबा चौड़ा प्रोसेस क्यों किया। यहाँ पे डायरेक्टली मैं किलोमीटर को बदल के लिख सकता था एक हज़ार मीटर और आर को मैं बदल के लिख सकता था थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स। तो देखिए, ये प्रोसेस हमने इसलिए किया है क्योंकि आगे आप जब डायमेंशनल एनालिसिस कीजिएगा तो आपके पास कुछ टफ यूनिट्स आ सकते हैं जिसके बारे में आपने कभी ना सुना होगा ना देखा होगा। तो उस कंडीशन में, उस जगह पे आपको ये प्रोसेस मदद करेगा। इसलिए हम आपको ये बोलेंगे कि हर जगह आप ऐसे ही कन्वर्ट कीजिए यूनिट्स को।